है कि जब है कि बच्चा जंब लेता है जन्म के बाद उसके माता या पिता के में फॉ için में आजाता है इसा क्यों होता है इस पर हमें ने जो कल बात किया था उस पर कुछ कुछ लेकर हम उसे समझने का पर्यास करेंगे ठीक है कि आई यह कि अग्षाइब यह कुंडली आप देख रहे हैं इस कुंडली में देखिए जब से इस जात्तक का जन्म हुआ है उसके बाद से इनकी माता को अत्याधिक कष्ट जीवन में मिलते रहे है अत्याधिक कष्ट जिसका कोई बढ़न नहीं किया दा सब्सक्ता लेकिन वह कष्ट आते भी है और वह कष्ट कुछ दिला वह ठीक भी हो जाते हैं, अर्था चाहँए तो समस्या तो आ रहा है, लेकिन वह समस्या ठीक हो लियो तो ऐसा क्यों मिलते है जो हमने रूल को समझा जो हम रूक तो रूल तष्ष्ठ हमें दूसरा चंद्रमा पे किनी ग्रहों की द्रिश्टी पढ़ रही है जो चंद्रमा को प्रीद कर रहा हो देखिए कि आवाज क्लियर नहीं है अब हमारी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है या नहीं आ रही अभी अब हमारी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है एक मिनदर अब क्लियर आ रही हमारी आवाज क्या आए वाज एक मिनट का समय दीजेगा हम देख रहे हैं क्यों ऐसा हो रहा है प्लेज़ आवगाज ये ढवाजया है जैगे है चलड़ आपन्स होगएनिजेख रहे हैं क्यों है इंदेख कर अशल लोग्ये नहीं है आप्छिक्व सेजिए हैं Fatinha कि अब हमारी आवाज आप लोगों तक किलियर पहुंच रही है राहूल जी जी अब कच्छा को आगे बढ़ाते हैं तो हमने देखा इस कुंडली में कि चंड्रमा तो आठवे में चले गए तो जो रूल है वो तो कहे ही कह रहा है कि आठवे मेरी चंड्रमा है तो वो समस्या दायक है अब चंड्रमा पे किन ग्रहों की रिष्टियां जा रही है वो है जन्म कुंडली में तो हमने देखा है कि चंड्रमा मंगल की कौन सी है बताइए न मंगल की जो मूर्टी कौं रही है वो कौन सी है कि एक सर अधि टुम धिकॉन विए उन्हें वहां गया है इस कारण से मंगल लगनेश को हैं ही लेकिन इस मंगल त्रीशडाय भी हैं जितना वो लगनेश है उतना मंगल किसे दे रहे हैं चंद्रमा को दे रहे हैं ठीक है इसके बाद और देखिए और कि नहीं ग्रहूं के रिष्टियां मंगल को चंद्रमा के ऊपर जा रही है अचनी की रिष्टि जा रही है नहीं और किसी घरीन है एक जा रही है गुरू कि कौके बात कि थिया आप लोगों से तो अप लोगों कों को याद लेकिन गुरु की तात्वित जिष्टी जो है वो त्रीपदी है त्रीपदी अर्खात वो ऐसा है जो संपुर्ण जिष्टी अपना नहीं दे रहा है तो इस कारण से इस जातक के मा के जीवन में प्रिडा देखने को मिल रही है और बारवार देखने को मिल रही है लेकिन गुरु की त्रीपदी जिष्टी होने के कारण गुरु बचाव तो कर रहा है गुरु बचाव कर रहा है लेकिन समस्या यहां यहां आ रही है त्रीपदी जिष्टी है न तो वो ज्यादा बचाव नहीं कर पा रहा है तो इसके कारण इस जातक के मा के जीवन में समस्या आ रही है जा रही है आ रही है जा रही है तो इसकी अवधी क्या थी इसकी जो अवधी थी जिसमें हमने बात की थी वो अवधी क्या थी तो बारा बर्ष के आयो तक माता के जीवन में निरंतर गष्ट आते रहेंगे अब जैसा हमने कल बात किया था कि यदि ऐसे हैं तो हम उसके उपाय भी करेंगे उसके उपाय की भी हम बात करेंगे तो इस कुडली के हैं उपाय देंगे ज्यांगे को को कुं स्प्रियं कर साथ चंदर्मा के साथ मंगल श nós आभी किस吐 चल रही है थारो कं चल रहे हैं गुरू चल रहे है १िक है कि आई सब्सक्राइठ कहां बैठे हैं गुरू के ही तरीम से में बैठे हुरे हैं तो इसके अनुसार गुरू किसके किसके रिजल्ट को दे रहे हैं गुरू को चंद्रमा अपने साथवे द्रिष्टी से देख रहा है गुरू जो है वो अपना रिजल्ट तो दे रहे हैं लेकिन वो चंद्रमा का भी दे रहे हैं उनकी चंद्रमा गुरू से प्रस्पर दिश्टी बत संबंध में है और मंगल से पड़ित चंद्रमा है तो इस कारण से इस जातक के मा के जीवन में अत्याधिक समस्या भी देखने को हमें मिल रही है यह समस्या कब तक रहेगी यह समस्या 2024 जो चल रहा है उसके दूसरे महीने के बार अबार इस साल फर्वरी के बार थोड़ी ठीक हो जाएक चंद्रमा से सनी का संब्मद नहीं है तो यहां वो असपश्ट कर रहा है आ रहे हैं थिक है थिक है आ रहे हैं वहां भी आ रहे हैं पहुंच रहे हैं तो जब सनी जब सनी की दसा इंजातक के जीवन में आएगी तो इस जातक की जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी इस जातक के माँ की समस्या ठीक हो जाएगी आपने कहा गुरू जो है वो पारस पत्थर है पार्टवे हाउस का लॉड है और वो पारस पत्थर है लेकिन अभी एक रूल पर मैंने बात किया जिसमें दोबारा दोहरा रहा हूँ आपको, कि गुरु की जो सात्वी द्रिष्टी है वो उतना काम नहीं करती है जीवन में, जितना पाच्वी और नौवी द्रिष्टी काम करती है, गुरु तो पार्स पत्थर है ही, लेकिन गुरु यदि सात्व में बैठा होता, या गुर गुरु की पाच्वी और नौवी द्रिष्टी जा रही होती, तो वो और बेहतर जीवन कर देता, मा के जीवन को अच्छा कर देता, लेकिन गुरु की सात्वी द्रिष्टी जा रही है, जितने कारण गुरु मा को मृत्यू से बचाये हुए है, मृत्यू से बचाये हुए ह व्रत्यों तक नहीं जाने दे रहा है लेकिन कश्टे जो है वो जीवन में वो देते रहे किसी लिए सदय मैं ही कहता हूं कि जब भी किसी एक प्रेटिकुलर किसी भी सब्जेक्ट पर बात कर रहे हो खासका जोतिश के अंतर तो उसमें जिस पे आप जिसे देख रहे हो ना उसी पर आपका फुक्स होना चाहिए और किसी दोस्ते जगा नहीं जैसे घुर्ण तो हमें पारश पथर दीख रहा है लेकिन मंगल इफलेक्ट किसे कर रहा है चंद्रमा तो जैसे चंद्रमा अपने गुन को गुरू के साथ दे रहा है जिसे आप मालन लिए आप राश्ते में कहीं जा रहे हो तिका आपका एक बहुत अच्छे से हैं आप तो लिकिन आपका जो फ्रेंड है वे की सराव की भॉतल हात में लिए है और अब भीहार में भीहार हो तूर से पुलिस खुजदी आपमें प्बयूता हैनुट लेकिन आपके साथ आपका भीहारms भीहार्वन से वहरा पुलिसुंटर आपको अध तो चंद्रमा यहाँ अपने रिजल्ट को तो गुरू के साथ दे रहा है, लेकिन वो मंगल के रिजल्ट को भी गुरू के साथ दे रहा है, क्योंकि मंगल की चौथी जुष्ठी चंद्रमा पर पढ़ रही है, इस योग को और अस्पष्ट करने के लिए हम एक बार चंद्रकुंडली लगा लेते हैं, और चंद्रकुंडली से इसे इसका निर्णाय करते हैं, कि जो चंद्र कुंडली से हमने कल पढ़ा था कुंडली के अंतरगर कि चंद्रमा से साथवे में चंद्रमा से पाथवे नौवे में तो उसे लेकर देख लेते हैं चंद्र कुंडली बन गई चंजर कुंडली में देखिए कौन-कौन जो है जो समस्या दे रहे हैं आपको और किलियर दिखे जाएगा मंगल की चौतिर जिस्टी जा रही है अभी तो हम देखे थे की मंगल क्या है लगनेत यहीं है लेकिन मा के मां के लिए मंगल क्या है अब बताईए आप वो- चैंजर कुंड़ हैयद तो इसला फ्रीचपटछाय कि-स्प्रका से 12रे astrology那麼 इसके स्वामी का संपर्क चंद्रमा से हो गया है चंद्रमा और गुरु में शप्तम विष्टी से संबंद बन गया है तो इस कारण से भी इस ज्यातक के जीवन में अत्याधिक प्रस्थ हमें देखनी को मिल रहा है अब देखिए कश्ट को मिल रहा है अब कश्ट आएगा कहां से फुड़ा अपना जो है ज्यान चचु है उसे कोल कर समझने का प्रयास्थी दिएगा किस्ट कहां से आएगा जिसकी दसाद कर रही है वो किस्ट लाकर देगा इस किस्ट कहां आएगा गुरु कहां भैठा रहे है गुरु कहां भैठा है हिस जातक के मां के जीवन में कर्ष तहां आएगा ? कश्ट आएगा नम्पत्य जीवन लोसका जीवन इस बच्चे की मां का उसके जीवन में दाम्पत्य जीवन में अनेक प्रकार की कश्ट आएंगे दूसरा यदि से हम लगनकुंडली ही मानते हैं लगनकुंडली से हम इसकी प्रेडिक्सन करेंगे गुरु कहां बैठा है गुरु दूसरे में बैठा है कष्ट को कहां दे रहा है कि चंद्रमा के साथवी जिष्टी कहां जा रही है कुटुंब में परिवार से जातक के कोक कष्ट प्राप को होगा मैं बताओं जिनकी बच्चे की कुंडली है इनकी मा के जीवन में बच्चे के जन्म के बाद अक्तियाधिक कर्ष्ट देखने को मिदयें है इसका कोई बढ़नड नहीं किया रहा है तो जा सकता है और दमपत्य जीवन और कुटुंब अर्थास परिवार के अंसर रही है गुरु कहां का स्वामी हो रहा है तो इस कारण से भी गुरु जो है वो मेंटेन करके चल रहा है इस जातक के मां के जीवन में कौन ऐसे देवता है या कौन है जो इस मां के इस जातक के मा के जीवन को बटा सकता आच या मा के जीवन को बहतर बना सकता है वो सिर्फ एक है है इनके पति भूंचergी के डीवन को बहतर बना सकते हैं ठीक है तो ओम किष्ञाय लिए्न बासि देवाय ह्एले परमात्रने जो एं मंत्र है यदि इस मंत्रका निरंतर जब कि आजाया या इस मंत्रका स्रवन कि आजाया जाया विष्णो सहाथ समाव को सुना cooperative तो इस्टे के मा के जीवन में अत्याधिक जो कश्कार्णवें थिक हो जाए इस इस कुण्डली को लेकर आप लोगों कि ही का को बश्ण है जहां पर आपको शमजने में समस्या हो रही मतलब किसी की विद्थ सा रहे तो वही कश्ट रेगे आपने देखा एक दूसरी कुंडली और लेते हैं जो मां के कश्ट को ही बता रहा है अवाज आदी सर कि अलो यह देखिए कुंडली रही कि इस कुंडली में आप देखेंगे इस कुंडली में आपको जो कि अपकी आवाज नहीं है अलो मेरी आवाज आ नहीं है सर मेरी आवाज आप तक नहीं पहुंच लिया क्या मेरी आवाज शुना इदे देखिए आप लोगों को कि अच्छा जी सर ओके और कि नहीं कि नहीं आ रही है तो आपके पास से एक हो सकता है ऐसे तो आप लोग सभी अन्म्यूट हैं आप लोग अपने साइट चें अन्म्यूट कर सकते हैं आप लोगे दी कुछ बोलें तो आवाज हम तक पहुंच सकता है अब यारी इस अरवाज कि जो इसमें जैसे अभी तुमाली जो गुरू की चल रही दसा तो जिसकी दसा आएगी वह इनको कश्ट देगा फिर कि जो संपर्क में होगा कर दो मतलब कि अपश्ट आएगी मतलब वही कश्ट देंगे चिस सणी आएंगे तो सणी की दसा जो है वो इस जातिका के लिए मतलब इस जातक के मा के लिए कश्ट दायट नहीं वह तो इस कारण से सनी की दसा ठीक जाएगी उसमें कोई समस्या नहीं आएगी लेकिन प्रमुखता है आप जब मा का विचार करते हैं तो उसके लिए चंद्रकुंडली को देखना उतना ह प्रमुखता है जितना आप लगन कुंद्ली को देख रहे हैं अब फरवरी से इनकी इनके माता की तक तो इस तरी सही हो जाएगी और मुझे तो आज से ही जनवरी जैसे प्रागम दूआ है तो उसे ही मुझे मैं ने बेट्टी कर जानता हूं ठीक है तो इनकी जीवन जो है आज वो कुछ शमें ठीक दीख रही है तो मैंने इनकी कुम ले लिए लिए तो पाय में बस सर उनको भी बताए वह जो मंत्र अपने बताए गुरु का वहाँ पर गुणॡ कैशा मंगल क्या है मैंने पूछा मंगल क्या है मंगल आग का गोला मंगल क्या है मंगल क्रोध को कुछ दिखता नहीं है अपने सामें थिका है मंगल यह है वह समा सूर है और समा जब जब भगवान सीव मैंने पहले बीच्छ बात की थी आप लोगें जब भगवान चीव जो है भश्मा सूर आता है भगवान के आशिरवार माँड़े कि भग आप मुछे कुछ दे दो बहुत किया है क्या चाहिए वो काता है मुझे कुछ भी देज़ों तो काते है चलो ठीक है मेरा पड़ा रख लो तुम इसे तुम अपने हाथ में धारान कर लो तुम जिसके भी पर पे हाथ रखो गे वो भस्म हो जाएगा अब भस्मा तुम एक मिनाट कर माइक को बंद कर लिए तो बस्मा सुलिया कहता है कि चलो अब हम इसे टेश्ट भी तो करना आवस्याद है कि आपने दिया है क्योंकि मंगल मंगल एक्शन है एक्शन ओएंट है वह तुछ कहता है मैं उझे तेही है तो तेज है तो कहता है और दूसरा कोई नहीं जलो आप ही के ऊपर मैं देश्ट करता हूं अब लगा भगवान के उपर अपना हाथ रखने भगवान भागते फिरे कि मेरे उपर आप सब्देगा महीं भास्म हो जाओंगा तो इस कंडिशन में वह भागते-भागते किसा आश्वन कि ए भगवान कि बज्वान विश्टनू आएं किस रूप में आएं मोहीनी के रूप में और मोहीनी को रूप में उन्होंने लिट करते हुए जिसे डांस करते-दित करते-एंडे ऑश्चेप किये हैं अब भश्माश भुश्भर करूंगा तो करते हैं ठीक है जैसे जो दो अश्टेप मैं कर रहा हूं वही अश्टेप तुम भी करना तो अपना अश्टेप भरवान दिखाते हैं और अश्टेप करते करते अपना सर वो अपने हाथ अपने सर के उपर रखते हैं तो भस्मा सूर भी अपने हाथ को अपने सर के उपर देखिए कि मंघल के उपाय के लिए हम इसका परयोग करेंगे घर्वान ठीहरी के मंत्र का किस्स मंत्र का इसंभवतह पर्योग ज्यादा किया जाए विश्नोस अप्रणाम का या एक दूसरा मंत्र है जो भुझान के उग्र स्वहाव को नहीं दर साता है एक मौहिनी हाए जो आपको अख़्ा पांप करेगा जिससे देखिए। मान दीजे कोई देखती है आपके पास आया और आपको पहरागा है तो पहल यहारा है तो बहुत वेकार है और आप उसको बहुत बेकार है। सब्सक्राइब और गण्रोड कर रहा है आप मुश्कुरा रहे हो तो से इतना क्लोड कर लेका वो खुद भस्म होजाएगब तो ये मोहिनी कौन है भगवान स्रीहरीन या फिर जब हम कहें मुस्कुराहट जो मुस्कुराना कौन सा ग्रह है जो हैपिनेस को दिखाता है बताइए बुद्ध जो हैफिनेस को हमारा दिखाता है तो बुद्ध के जो देवता है वो गंभा नहीं है गनेश नहीं है बुद्ध के देवता जो है वो स्रीहरी है भगवान विश्नु है तो इसलिए ही मंगल के उपाय के लिए चगए भगवान विश्नु के उपाय को करना चाहिए किलियर है आप लोगों को जी सब्सक्राइब कि इस कुंडली में देखिए चंद्रमा पिडित आपको दिख रहा है चंद्रमा पे सणी की सात भी द्रिश्टी जा रही है और किसके दिश्टी आ रही है गुरू की क्या है इस कुंडली में कर रहा है अब देखिए जो रूल सुर्यान विश्टा के कुंडली प्याव को में देख चंद्रमा पिए लेका वो दूल आपको यहां मिलगते हुए दि मिलेगा क्योंकि उसमें आपका प्रश्ण था कि गुरु की तो भाई साथ विश्टी जा रही है गुरु पारसमनी है इस कुंडली में गुरु पारसमनी है और गुरु की जो है वो नौवी दुष्टी जा रही है और इस स्वामी जो है वो चौथ्य और पाचवी के स्वामी हो जा रहे हैं और सनी की दृष्टी ताट्वी दृष्टी चंद्रमा के ऊपर जा रही है गुरु त्री सडाय हो जा रहे है और गुरु की नौवी दृष्टी चंद्रमा के ऊपर जा रही है अब यहां गुरु त्री स और बाले नम्मीय वी स्ँद्र ने कुल रहे हैं। लिखने कुंडली में गुरू बचा रहा है। चंद्रमा को सनी बचा रहा है अठाथ एक मार रहा है तो एक बचा रहा है याद होगा इसी कुंडली पे मैंने कलाप लोगों को बताया था कि बच्चे को मा के अस्तन पान की मा के अम्रित की प्राप्ति इस बच्चे को नहीं हुई है अब आपका वोगे सुर्य कहां इसमें है सुर्य के डिगरी क्या है दो पाइंट दो डिगरी तीन मिनट जब आप इसे भाव स्रीपति अर्खात एक निरियन भाव चरित कुंडली होती है वो यह बताती है कि आपके ग्रहों की जो लोकेशन है एकजेट वो कहां बैठे है वो बताती है वो जैसे हमने भाव स्रीपति को बनाया क्यूंकि देखेए दो डिगरी है इससराई भ्याद रखेगा जिस ग्रह की डिगरी दो डिगरी हो या जिस दिग्रह की डिग्री एक या दो डिग्री है वो जिसकी एक या दो डिग्री है वो अपने से पीछले भाव का भी दिजल्ट आपको देगा किंकि वो अभी उसी में है आया है जिसकी डिग्री 28-30 है वो अपने से आगे बाले भाब का रिजल्ट देगा किंकि वो उसमें जा चुका है उसका थोड़ा अंस जो है वो पीछे है ठीक है तो इस कुंडली में जो हमने स्रीपती को बनाया क्योंकि सुर्य के डिग्री जो है थो कम है तो सुर्य कहा आगे साथव में आगए तो जो कल हम हमें जिस रूल पे हमने बात की थी वो क्या रूल था यहीं था ना फिसन्द कुंडली के अंतर रख यदि सुर्य साथ्वे भाव में में मेस या तूला रासी में आ जाएं या शुर्य उच्च के या नीच के हो जाएं तो उस इस्थिती में जातक को मा के अम्रित की प्राक्ति नहीं होती है ठीक है तो वो भी रूल इस पे हमने बिल्कुल देखा वो मैच कर रहा था फिर हमने जो इस रूल को अभी लगाया चनी और गुरू के ढूना जबना है यहां लुट भी इस जात्र के मा को कश्ट तो होगि मैं कश्ट दूँगा दोनों गरा ही करएं कि मैं कश्ट दूँगा एक घ्र हर सॉज्वकीस बचquito देगा पहला जाए और कुणली किसी और की नहीं है वो हमारी ही है आप लोगों को पता होगा ही है और संभ का जो मेरा जीवन रहा वो मा के साथ रहा वो मान के सांथ नहीं रहा कि मैं सदा मात के पास श्रही रहा हूं और मैं समझता हूँ कि बहुत कम मुम्राइप के अंतर रहा थी मेरी माताजी हम छोड़ कर चली गए आराथ यह जो दो ग्रह बचा रहे हैं सनी बचा रहा है और गुदु बचा रहा है एक मेरी आयू के मेरी माता जी हमें खोड़कर चली गए वासंगा हो गया तो यह जो रूल असपश्ट यह कह रहा है हमें कि जो 24 बर्स का जो हमने कॉंसेप्ट बताया यह जो अरिश्ट योग है वो 24 बर्स के अंदर काम करते हैं तो ऐसे काम कर रहे होते हैं हमारे जीवन के अंसर ठीक है तो खासकर हमें यह देखने की आप सकता है कि यदि गुरू की दृष्टी जा रही है और चंद कुंडली के अंदर भी गुरू अच्छी इस्थिति में आपको देख रहे हैं तो ऐसे में मा की मिर्थिव नहीं होती है मा सकुसल रहती है मा को विशेश कोई समस्या देखने को नहीं मिलती है ठीक है तो कब जब ही आपको मा पे विचार करना हो जो भी आपको रूल मैंने मा को देखने के लिए मात्री कश्ट के विचार के लिए बताएं हैं उन सभी रूल को आप अपलाई लगन कुंडली पे पी करेंगे क्यों कि चंडर कुंडली जो है वह बहुत अच्छे से आपको मा के बादे मैं बताते हुआ कि जैसे हैम को हम ने ल doubled been तो यह क्या कह रहा है चंद्रपुंडली के ठीक दूसरे भाव में कि इस जातक के मां के परिवार में कष्ट होगा पुटंब्र में कष्ट होगा क्यों कि त्री चड़ाय वहां गया है फिर साथ में सुप्र जाके बैठे हैं तो यहां यह भी बचाव कर रहा है कि जातक के माता के जीवान में पारिवारिक संबंद कष्ट आएंगे लेकिन वह कवाएंगे जब शुक्र की और गुद्र की दसा जातक के जीवान में आएगी तर्भ क्योंकि शुक्र और गुद्र जब आएंगे तो सुलय के जल्ट को वह दे रहें गहं गोती में जब सुरे की दसा आएगी तो विशेष कोई समस्या नहीं आएगी ठीक है तीसरा भाव जो चंद्रमा से तीसरा भाव है वहाँ पे किसी की द्रिष्टी जा रही है देखिए वहाँ पे किसी की द्रिष्टी जा रही है मंगल की द्रिष्टी जा रही है कौन सी द्रिष्टी ज है दोनों मारत को आप मंगल की चौत्र जिस्ति वहां जा कि तो ti- महां कहां के पॉलेकर जा रहा है कि इसे क्तु tecnología तो मंगल कैसा नवारा तरह के लेकर वहास जा रहा है तो कि ज है आपका माइंड然 बताहिए मंगल कैसा न 12 आपный कि अट्छाइल कुंण वह देगा या खरावी व कि ईजगरालु हो सबस्ताों जो मंगल है वो अपनी तृधी दिश्टी वाह yourself भाव सेती इसले भाव मारा बाव हमारा क्या एक हैं मैं दो स्हाथ चलिप उससे एसे हम 부터 सामने बोला जाए यह सक्षाय। तो आपके मस्तिष के अंदर क्या आए यूटिलाइजाशन को छोड़ दीजे ABC उसे छोड़ दीजे क्या आपको मस्तिश में यही ना रहार यार यहार वार मारक है शापर जो है वह ही मारक है वह इस जीवन में कश्ठी ना कर देगा पो इनकी जो इस्थति है जातक की जो माँ की स्थति रही। पीजो हिरुकर्ण के मान जा तक का जातक की जो मार dona या फिर कि जातक किसी ग्रभार के द्रिष्टी नहीं है वहां किसी द्रिष्टी है सिर्स सनी के द्रिष्टी है और सभ्खर का Lord है तो पता है यहां क्या कह रहा है यहां कह रहा है कि इस जातक की माहका जैसा कर्म होगा Gör Crash कर्म की नुशार है कि सनी जो है वो अपने चौथे से चौथे में रहा है yutylization की हम बात करेंगे तो यहां हम बोलेगे यदि ये अपने जीवन को सुखी और संपंड बनाना चाहते हैं तो इन्हें अपने जन्वस्थान अर्थात इस जातक की जो मा हैं वो अपने जन्वस्थान को खोल कर कहीं दूसरे जहाद सिख्ट होंगी तो उन्हें सुख्षुःधा और मन की सांती की प्राप्ति होगी तो इस चंद्र कुंडली से हम मा के बारे में बहुत तरीके से भीषार कर सकते हैं आई पुछ बात कर लिते हैं पित्रकष्ट के बारे में असर्थ चंद्रकुंडली के कैसे मा को देखना है या पेरत हम कैसे मा के कश्ट को देखते हैं जो भी रूल आपको मैंने कल बताए थे वो सभी रूल आपको किलियर है उनसे संबंधित कोई प्रश्ण है नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ेंगे जी एक दू दूल जिस पे अभी थोड़ी सी बात करेंगे यदी छठे भाव का यदी फे और बारा भाव में छे या और बारा भाव में एक साथ पाप गुद्रह हों पाप गुद्रह कौन है मंगल हैं यदी छे और बारा भाव में एक साथ पाप गहा से रहा तो इहुआ मा के लिए क्श्टकारत होता है और यदी आति और पीद्रह कं04 में वे लिए म माता पिठा दोनों के लिए क्श्टकारत होता है लग्न लग्न कौन सा भाव है जो आपका पहरा भाव है बारावा भाव और साटवा भाव यह तीनों अस्थानों पर पाप ग्रह चले जाए तो आपके जीवन के अंतरगत अर्था जिश्वी जातक का जन्म हुआ है और उसके जन्म कुंडली में लग्न में द्वादत में और सप्टम में पाप ग्रह है तो उसके जन्म के बाद ही उसके समस्फ परिवार में पूरे परिवार में कष्ट कारक होता है यहां भी उही तब ही कंडिशन है सुख ग्रहों की विष्टियां नहीं होनी चाहिए यदि सुख ग्रहों की विष्टियां हैं तो यहाँ ज्यादा कष्ट कारट नहीं होगा वो ज्यादा सुमस्यादायक नहीं होगा यदि सुख ग्रहों की विष्टियां नहीं हैं तो यहाँ अत्याजी कष्ट कारट होता है पुमा... आप देख रहा हैं इस लग्ण में सनी रहू है ताथ्वे में केतु हैं और बारहवे में मंगल इस तीनों के तीनों पाप ग्राइब कि अब इनके देखे रिष्टी वद कोई सुप्ग्रा है जिनकी रिष्टियां इन तीनों घरों के पड़ रही है देखिए यहां कुंडली आप लोगों को दिख रही है ना जी गुरु जी दिख रही है दिख रही है गुरु की रिष्टी कहां जा रही है बताइए गवि पहले सात्वे और बारहवे भाव में जो इस रूल पर हमने बात थी कि पहले भाव सात्वे भाव और बारहवे भाव में इन तीनों अस्थानों पे पाप ग्रह हो पाप ग्रहों से यहां योग बना हुआ था पाप ग्रहों और उन पे यदी सुख ग्रहों के त्रिष्टियां नहीं है तो यार जातक के पूरे परिवार के लिए कश्टकारत होता है जातक के ओहर और पूरे परिवार के लिए कश्टकारत होता है तो इस कुंडली में गुरु की जो रिष्टी है पाचीवी रिष्टी गुरु की कहां जा रही है दस्वे में गुरु की साथ भी रिष्टी कहां जा रही है नौबे बे मंगल की रिष्टी आप देखोगे तो मंगल भी मंगल की जो रिष्टी आप देखोगे वो भी आपको लेकिन मंगल जो है वो क्या है पाप ग्रह है तो सनी के तू मंगल राहू तो चार ग्रह जो है वो इन घरों में विराजमान हैं तो इस जातिकार का जैसे ही जन्म के बाद जैसे ही इस जातिका का जन्म हुआ जन्म के तुरंत बाद ही मैं कहूं तो तो पिता और मासा दोनों में अलगाव हो गया अगर अलगाव कहें तो जो हम बोलते हैं तलाग या जो मैरेज में समस्या उपड़न होती है वो चीजें हो गए जातिका के जन्म के बाद ही जन्म के कुछ महीनों के अंदर ही ऐसी इस खितियां बढ़ गए और जन्म के लगता ह है दस ते ग्यारा साल बारा साल के बाद इस जातक के पिता के ब्रत्ती हो गए तो तो ऐसे योग यदी आपको किसी भी कुंडली में दिख रहे हैं तो उस परिवार के लिए अत्याद ही कश्ट पारत होता है ऐसा योग तो यह है योग आप लोगों के समझ में आया यह है योग आप लोगों के समझ में आया कैसे इसे देखना है या कैसे काम कर रहा है जी सर्दी तो दोहरा दने प्रथम सब्सक्रम और बारस में जन्म के समय जी यदि आजाए जो पाप ग्रह वो आजाए और सुभ ग्रहों की तुष्टिया ना हो तो जातक के पूरे परिवार के लिए यह तक रहेगा यह 24 वर्स के आयू तक रहता है जीरे-धीरे जैसे उपर की बढ़ते जाएगा जातक का आयू वो धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा है पादा साल के बाद ओर घर घर कम होता चला जाएगा एगा तर अगर कसी एक गर में प्लैनेट ना हो तो तो दखिए यदि किसी एग गर में प्लानेट नहीं हो तो असपर्च डूप में है जो दूल हमारा है वो मैंच नहीं ख़र रहा है बस जैसे राहु केतु तो होई सकत जातक का जन्म जो है वो दो से यदि जातक का जन्म मात देड़ घंटे बाद हुआ होता या तो आधे घंटे पहले जन्म गुआ होता तो यह जो योग बना है वो नहीं बनता इसलिए इन योगों पे जब भी हम बात करते हैं तो निश्चित रूप में यहां में करना है कि भाईया ऐसा है जो योग है वो नहीं मैच कर रहा है तो फिर हमें ज्यादा फुकस करने की आल सकता नहीं है कि हां चलो ठीक है उससे आगे फिर नहीं कि मंगल नहीं है या फिर द एक नहीं है एक आ रहा है तो इस पर कोई श्रूप करना है नहीं मिल रहा हूँ हम आगे बर जाएंगे उसके भी हम यह नहीं करेंगे पिता के लिए कुछ एक दो योग प्याधम बात कर लेते हैं। तो बालक के पिता जिवित नहीं रहते हैं। दूसरे भाव में सनी, उनके साथ में सुर्व हो, मंगल हो, पुद्ध हो। तो बालक के पिता की मृत्यों हो जाती है। लगन में गुरु हो। और दूसरे भाव में सनी, सुर्व, मंगल और गुद्ध हो। तो ऐसी इस्थती में जातक का जब विवाह होने वाला हो या विवाह का समय होता है। उस समय जातक के पिता की मृत्यों हो जाती है। तो वो समस्या दाया की हमारे जीवन में होता है, ना कि वो हमें और बेहतर बना रहा होता है। ठीक है। तो आज प्रमुखता है इन दो रूल पे आप काम करेंगे, इन दो रूल को समझने का पर्यास करेंगे कि क्या आपको ये दूर रूल के संबंध में कोई कुंडली आपको दिखी या नहीं दिखी। और इस रूल पे और कुछ कुंडलीयों पे अगली कच्छा में हम प्रैक्टिस करेंगे और समझेंगे कि क्या कैसे हमें जोतिस में आगे बढ़ना है। आज की पच्छा को लेकर यह आप लोगों का कोई प्रश्न हो तो आप नहीं बताएं और अब कि